हे दोस्तो मैं अन्य रिजीद है और आज इस वीडियो में आपको में बताना चाहता हूँ कि कैसे आप आपके बिखने के लिए एक अच्छा प्रोजरक आइडिया तो विदूख्ड करते हैं तो दोस्तो विदियो शाट कान से बहले हैं बाता ना चाहता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कीजहें कि जो है एसे करें दो दो रिक्वार्मेंट के ऊपर मोश्त ली होता है मैं ऊपने इसको कौम से कंसेट को आपने यूज किया जो पहला मेंटर करता है और सेकेंड कि आ पर Scalable Project बना रहे हैं कि नहीं मिल ईसको कहाँ पर Use कर सकते हो ओआयर रेयल लाइफ सेनारियों में कहाँ आ कर सकते हो इसको यह सब चेक किया जाता है जब स्कोर Day से ना जब एक्सरानल या फिर आपकोई कितर भी आपना आप अब संड करते हो या फिर कंपेशन में जाते हो एग्जीबिशन में जाते हो तो यही चेक करते हैं कि आपके इसले आपके प्रोजेक्ट को स्केल कर सकते हैं और कैसे Art Mode है एक आहणा डूला सकते हैं और क्व्बर कंवोजी के इंध्यि प्रोजेकर और सकति हैं स्टार्ट करते हैं, तो मैं दुस्तो बोलना चाहता हूं कि यह जो प्रोजेक्स है मैं पाइथन रिलेटेड़ी ले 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 लिस्ट में अगर आपको कोई दुसरे टॉपिक्स पर चाहिए यानि कि वेब डेवलोपेंट पर चाहिए तो मैं दुसरी वीडियो है वह पर आप चाहिए देख सकते हो बट इस वीडियो में आपको मैं मुश्ली पाइथन रिलेटेड़ी बताना चाहता हूं और पाइथन भी आप एजली लेन भी कर सकते हो और इसली स्टाट भी कर सकते हो तो start with this first project is get your logo तो दोस्तो get your logo एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें आपको यूजर को कुछ ने जस्सिंपल एक single click पे आपको easily एक logo और उनके ब्रैंड के लिए परस्नल, official, commercial जिस भी यूज के लिए उनको चाहिए आप उनको वो मिल जाना चाहिए ऐसा कुछ आप डिजाइन करो तो बहुत ही यूसफुल होगा क्योंकि अभी बहुत सारे ब्रैंड्स ऑनलाइन हो रहे हैं उनके शॉप्स ऑनलाइन हो रहे हैं due to this corona pandemic situation और corona के situation के वज़े से वो ऑनलाइन जा रहे है तो उनको लोगो चाहिए और वो डिजाइनर को हायर नहीं क सब्सक्राइब कर दो आप भी वहाँ से रिफर कर सकते हो इन तीनों से इस लीस्ट मेंजर मैंने तीन लिस्ट सौट्रिस्ट किये तो आप वहाँ से देख सकते हो अगर आपको को दूसरी आइडिया भीच चाहिए तो आप वहाँ से जाके देख सकते हो second thing is इसके लिए आप पेच उसका website हो जाना चाहिए ताकि एजली user कोई भी आया तो इसको easily configurable हो और easily वो बिल कर सके second thing मैं आपको बताना चाहता हो कि क्या क्या technology चाहिए tools required है so website will be purely based on django framework okay and logos will be designed using adobe photoshop तो आप depending on the requirement आप logo build कर सकते हो कई सारे मैं बोलना चाहता हो कि आप logo पहले से किसे build करके मैं आड़ा देना चाहता हूँ मेरा idea कि logos हम कई सारे letter wise हम build करके रख दे और नीचे उनका text डाल दे जो users आते हैं उनका जो brand name है वह उस logo के initials के नीचे लग जाएगा तो भी इनाफ है इसमें कुछ इतना work है नहीं तो depending on that you can do that and silent feature में बता है कि any new user signing can refer to this logo चीग है moving to the second idea second is games using hand gestures yes guys hand gestures के ओपर बहुत सारे projects build कर सकते हो आप कोई भी आपी ले लो just की for example hand gestures से writing हो गया hand gestures से screen movement यानि की music play on off video on off तो यह सब projects बहुत easily build कर सकते हैं और आप easily इनको scale भी कर सकते हो so can be implemented in any programming language but for simplicity take python and you can go with ease right तो जो libraries use कर सकते हैं open cv आपको open cv लगेगा open computer vision आपको लगना ही है क्योंकि अगर आप कोई भी recognition card कर रहे हो तो आपको वह लगना ही है तो आप easily इसको build कर सकते हो और scale भी कर सकते हो moving to the third is third to the list is the access bot access bot यानि की कोई भी आप VR या AR का bot बना लो autonomous होना चाहिए हो पूरा और उस आपको उसको build कर सकते हो और this can be done with the help of an access bot और यह होता कया में देख लेता हो VR and AR based autonomous transportation robot for indoor as well as outdoor travel and navigation using google project and tango तो यह अच्छा बहुत अच्छा idea है में को लग रहा है तो आप यह कहा पर भी रख सकते हो आप अभी cell driving car से बहुत सारे आ गए है तो उनके में उनमें भी आप डाल सकते हो तो यह अपर भी रख सकते हो यह अपर भी रख सकते हो side by side आप अप अपर आप देख सकते हो कही सारे malls में अभी लग चुगा है कि मतब एक screen display होता है जिसमें आपको पूरा map और navigation देखने को मिल जाता है तो वैसा एक अगर VR बेस भी हो जाया है तो मज़ा ही आजाएगा तो वह एक आइडिया आप मैं बताना चाहता हूँ कि मैं प्रोजेक्स आइडिया देना चाहता हूँ तो आप देखी सकते हो और technologies क्या क्या लगेगा मैं पढ़ लेता हूँ Raspberry Pi लगने वाल है Raspberry Pi अगर आपको पता ही होगा तो वह जिसमें हम लोग It's like Standalone system के जैसा है वह जिसमें हम लोग Python install करके रंग कर सकते हो तो Arduino भी है वैसा ही बट Arduino पे अप उनका specific language ही रंग कर सकते हो और उसके processing बहुत काम है Raspberry Pi की प्रोसेसिंग है वह जादा है और महेंगा भी है Second thing is Google Speech API लगने वाला है Android Studio लगने वाला है कुछ sensors भी लग सकते है और Google Project Tango भी लगने वाला है यही तक था दोस्तों इसमें जादा इतना बहुत जादा है इसमें वर्क लोड इसमें तो depending on कितना आपको टाइम है यह नहीं बात नहीं है तो यह मैंने तीन लिष्ट बनाई थी वोप आपको अच्छी लगी हो पहला है First is SSBot Second is Game Using Hand Gashers and Third is this Generate Get Your Logo तो दूस्तों यही तक था आज का वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कीजए मैं सब्सक्राइब कीजए My name is Chidrajit I'm signing out Peace